Hello everyone, this is your host Saurabh and welcome again to our channel Explore Your Property. So guys, आज आप लोगों को हम लेके आए हैं NOIDA EXTENSION सेक्टर 16 बी और बहुत ही अच्छी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी के विलास दिखाने वाले हैं। साइट का नाम रहने वाला है PARADISE GREEN VILLA। छोटी साइट है, टोटल सिर्फ आपको 40 के आसपास विलास मिलते हैं। अभी सीधे आपको साइट पे लेके जाएंगे, उससे पहले थोड़ा सा कनेक्टिविटी और लोकेशन का मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। अभी हम खड़े हैं सेक्टर 16 बी के बैक साइड वाले सड़क पर और अगर आप मेरे सामने देखेंगे तो यहाँ पे आपको लाइन से 6 से 7 स्कूल मिलते हैं। एस के एस वर्ल्ड स्कूल है, उसके बाद विजडम ट्री है, आगे बी एल एस है और भी ये पूरा इंस्टीट्यूशनल जोन है और यहाँ पे आपको सारे स्कूल्स मिलते हैं। और अगर मेरे आप लेफ्ट देखेंगे तो जितने भी हाई राइजेज हैं वो ऑलमोस्ट कंप्लीशन है। ये सेक्टर पूरा डेवलप्ड है, पार्क्स इसमें डेवलप्ड है, ये निराला का प्रोजेक्ट है, आपको कासा ग्रीन मिल जाता है, रॉयल कोर्ट मिल जाता है, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पर। तो पूरी डेवलप्ड ये लोकेलिटी है और इन स्कूल्स के जस्ट बैक साइड आपको विला मिलते हैं। इस रोड से आपका वॉकिंग डिस्टेंस है, बहुत अच्छी कनेक्टिविटी है, बहुत अच्छी लोकेशन है। अगर आप मेन रोड से आते हैं नोएडा से तो पहले गौर चौक आता है, उसके बाद आता है एक मूर्ति, एक मूर्ति से आप लेफ्ट लेते हैं और बैक साइड में आपको स्कूल्स मिलते हैं। तो सीधे चलते हैं साइट पे और आपको एक्सप्लेन करते हैं और दिखाते हैं विलास। सो गाइस, अब हम पहुंच गए हैं PARADISE GREEN VILLA की साइट पे। पूरा जो लैंड पैच रहने वाला है 2 एकड़ में रहने वाला है और जो नंबर ऑफ विलाज आपको यहाँ पे मिलते हैं वो मिलते हैं सिर्फ 37 विलाज। अंडर कंस्ट्रक्शन ये प्रॉपर्टी है, आप मेरे सामने देखेंगे तो काम चल रहा है, कुछ विलास की फिनिशिंग भी हो गई है, हैंडओवर भी हो रहा है कस्टमर्स को। तो काफ़ी अच्छी इसकी रीचेबिलिटी रहने वाली है साइट की और काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन क्वालिटी भी मिलती है। अब चलते हैं एक सैंपल विला की तरफ जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। 98 स्क्वायर यार्ड का ये सैंपल विला रहने वाला है। तो चलिए और देखते हैं सैंपल विला को। सो गाइज, अब आपको दिखाते हैं एक सैंपल विला जो कि रहने वाला है 98 स्क्वायर यार्ड्स का। इसकी अगर आप ओपनिंग देखेंगे, आप पहले एक बार आउटर फसाड देखिए, काफ़ी अच्छा एसएस का काम किया गया है, टफन ग्लास आपको मिलता है, काफ़ी अच्छा इसका आउटर फसाड रहने वाला है। इस विला की आपको दो एंट्रेंस मिलती है, एक मिलती है आपकी पार्किंग से, यहाँ पे आपकी एक छोटी फोर व्हीलर या आपकी टू व्हीलर पार्क हो सकती है, या अगर आप इस स्पेस को किसी और तरह से यूज़ करना चाहें सीटिंग के लिए तो वो भी कर सकते हैं। दूसरी जो आपको एंट्री मिलती है वो मिलती है लिविंग रूम की एंट्री, और लिविंग रूम के साथ ही आपको मिलता है डाइनिंग टेबल का एरिया भी। काफ़ी अच्छा काम हुआ हुआ है पूरे के पूरे विला में, हाई एंड सारी फिटिंग्स आपको मिलती हैं। हैटिच की आपको इसमें किचन में फिटिंग्स मिलेंगी, एशियन पेंट्स मिलता है, उसके बाद जैगुआर की सैनिटरी फिटिंग्स, पीओपी, एलईडी, सारा काम इस पूरे विला में आपको मिलता है फ्रॉम द बिल्डर साइड। यहाँ पे सामने आप अपना डाइनिंग टेबल प्लेस कर सकते हैं और इसी के साथ में आपको यहाँ पे वैनिटी विद अ सिंक मिल जाता है जो कि आपके हैंड वॉश के काम आएगा। और सामने मिलता है आपको किचन। किचन आपको मिलता है 10 बाय 8 का, वेट एंड ड्राई एरिया जो है किचन का अलग रहने वाला है। सारी फिक्सचर एंड फिटिंग आपको बिल्डर करके देता है, आप जैसा देख रहे हैं ऐसा ही आपको बिल्डर बना के देता है पूरा किचन, सारी ऊपर से लेके नीचे तक सिंक, सारी वाटर फिटिंग्स, इलेक्ट्रिक फिटिंग्स सब बिल्डर आपको प्रोवाइड करता है।
सो गाइस ग्राउंड फ्लोर पे आपको मिलता है एक बारह बाय बारह का बेडरूम और उसके साथ अटैच ये इसकी डुअल एंट्री रहने वाली है वॉशरूम की। आपके लिविंग एरिया से भी और आपके बेडरूम से भी तो डुअल एंट्री रहेगी इस रूम की। ये आपका स्क्वायर में 12 बाय 12 का रूम रहेगा, जिसमें अभी एक सिटिंग का हमने अरेंजमेंट किया हुआ है। सारा काम जितना भी आप देख रहे हैं एलईडी लाइट्स फैंस ये सब हम आपको करके देने वाले हैं। शाफ्ट पीछे आपको मिल जाती है पूरे के पूरे विला में। नीचे आप टाइलें भी देखेंगे तो दो बाय चार की टाइलें आपको पूरे विला में मिलती हैं। ये इसकी सेकंड एंट्री है, आप इसको रूम से भी एक्सेस कर सकते हैं और आप इसको एक्सेस कर सकते हैं इस टॉयलेट को बाहर से भी, लॉबी एरिया से भी। सो गाइस अब चलते हैं फ़र्स्ट फ्लोर की तरफ़। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, स्टेयर्स के नीचे जो आपको एरिया मिलता है, इसको आप मल्टीपल टाइप से यूज़ कर सकते हैं, अपनी स्टोरेज बना सकते हैं, शू रैक बना सकते हैं, किड्स के लिए कोई एरिया बना सकते हैं, सिटिंग लगा सकते हैं, जैसा भी आप चाहें आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपका पूरा स्टेयर केस रहने वाला है। एसएस की आपको इस पर गार्निशिंग मिलती है, साथ में टफन ग्लास मिलता है और ऊपर बिल्कुल हाइट पे पूरा ये आपका ओपन रहने वाला है। ऊपर आपको एक बहुत ही लग्जीरियस सैंडेलिया मिलता है इसमें। अब चलते हैं फ़र्स्ट फ्लोर पे और वहाँ देखते हैं क्या क्या आपको वहाँ पर मिलता है। सो आइए गाइस। सो गाइस अब हम आ गए हैं फ़र्स्ट फ्लोर पे। सबसे पहले आपको दिखाते हैं मास्टर बेडरूम जो विला का रहने वाला है। इसकी बालकनी में अभी हम लोग खड़े हैं। पाँच फीट वाइड आपको बालकनी काफ़ी ह्यूज स्पेशियस मिल जाती है। इसमें आप सिटिंग कर सकते हैं, मल्टीपल इसका आप यूसेज कर सकते हैं। वही सेम आपको टफन ग्लास के साथ एसएस की गार्निशिंग मिलती है रेलिंग में, पूरे विला में आपको ऐसी मिलती है। सो गाइज ये रहने वाला है इसका मास्टर बेडरूम। साइज बहुत ह्यूज रहने वाला है गाइज मास्टर बेडरूम का। साढ़े बीस बाय तेरह का मास्टर बेडरूम आपको विला में मिलता है। एक बहुत ही लग्जीरियस बड़ा साइज आपको मिलता है। अगर आप इसको कंपेयर करेंगे किसी भी three B H K, four B H K apartment से, यहाँ तक कि पेंट हाउस में भी आपको मेरे हिसाब से इतना बड़ा बेडरूम नहीं मिल पाता। ऐसी आप बालकनी से एंट्री लेते हैं, ऑन द राइट आपको ये पूरा वुडन वर्क मिलता है, जिसमें आपको बीच में टीवी पैनल, दोनों साइड आपको कबर्ड्स, दो दो पल्ले की दोनों कबर्ड्स रहने वाली हैं। ऊपर भी आपको स्टोरेज मिलती है, एम्पल साइज और स्टोरेज आपको मिलती है पूरे विला में। ये रहने वाला है इसका अटैच वॉशरूम। Have a look guys, काफी लग्जीरियस फिनिश के साथ पूरा वॉशरूम दिया गया है। सो गाइस वॉशरूम में मास्टर बेडरूम के आपको जैगवार का शावर पैनल मिलता है। काफी लग्जीरियस आपको ये फील देगा, काफी कॉस्टली ये आता है। मल्टीपर्पस है, इसमें आपको हेड शावर, बॉडी शावर सब कुछ मिलता है। पूरे वॉल माउंटेड टाइल्स आपको मिलती हैं, वैनिटी आपको मिलती है, मिरर आपको मिलता है एंड वॉल माउंटेड ही आपको टॉयलेट सीट भी इसमें मिलती है। तो सारा का सारा जो है काम पूरे विला में आपको अच्छी फिनिशिंग, अच्छी कंस्ट्रक्शन और अच्छी क्वालिटी का मिलता है। सो गाइस फर्स्ट फ्लोर पे मास्टर बेडरूम के सामने आपको दो चीजें मिलती हैं। एक मिलता है बारह बाय बारह का बेडरूम, ये सेम लेआउट रहेगा जैसे नीचे था, ये उसके ऊपर सेम बना हुआ है, वही डायमेंशन है, वही चीजें हैं। इसमें भी आपको अटैच लेट बाथ मिलता है, सेम सारी हाई एंड फिटिंग के साथ।
रूम में आपको टीवी पैनल, स्टोरेज स्पेस, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। पीछे आपको सारे ही रूम्स में, टॉयलेट्स में या आपकी किचन में एक शाफ्ट का एरिया दिया गया है जो आपके टेरेस पे ओपन होता है। ये आपका एक किड्स रूम या आप इसको एक छोटा बेडरूम भी कह सकते हैं। काफ़ी अच्छा इसमें भी काम हुआ हुआ है। पीछे शाफ्ट में जाने के लिए इसमें काफ़ी अच्छी वेंटिलेशन के लिए एक पूरी स्लाइडिंग डोर भी दिया गया है। सो गाइस, अब चलेंगे इसके टॉप फ्लोर पे जो कि रहने वाला है सेकंड फ्लोर। उस पर मिलेगा आपको एक स्टोर रूम और पूरा ओपन प्लांटेशन के साथ टेरेस। सो चलते हैं सेकंड फ्लोर पे। सो गाइस, अब हम आ गए टॉप फ्लोर पे, या आप इसको सेकंड फ्लोर भी कह सकते हैं। यहाँ पे आपको एक स्टोरेज रूम मिलता है। काफ़ी अच्छी स्पेस है, जितना भी आपका एडिशनल पूरे घर का सामान रहता है वो सब आप इसमें इजीली स्टोर कर सकते हैं। ये पूरा का पूरा जो विला है एक फैमिली के लिए, तीन चार पाँच मेंबर्स के लिए सफिशिएंट है। आप इजीली इस पूरे विला को एंजॉय कर सकते हैं। ये रहेगा इसका ओपन टेरेस गाइस। ऊपर आपको प्लांटेशन और एक शेड मिलती है, बिल्डर ये आपको बना के देता है। काफ़ी अच्छी फील है, खुला हुआ एनवायरनमेंट है। चारों तरफ भी आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे हाई राइजेज नहीं मिलती, सामने मिलती हैं लेकिन आपके लेफ्ट एंड राइट पूरा खुला हुआ व्यू मिलता है। और ये आपको टेरेस पीछे तक मिलता है गाइज। अगर आपकी फैमिली थोड़ी और बड़ी है तो बिल्डर से आप बात करके यहाँ पे एक और बेड अपना रूम बनवा सकते हैं इस लोकेशन पे। तो आपका फोर बी एच के का ये अपार्टमेंट भी बन सकता है with a study, with a storage. So guys, मैं आपको एक बार सराउंडिंग्स भी चेक करा देता हूँ। अगर आप मेरे सामने देखेंगे तो यहाँ भी आपको फ्यूचर में विला मिलेंगे, पीछे भी आपको सारे के सारे विलाज ही मिलते हैं। तो यहाँ पे कहीं भी आपको हाई राइज नहीं मिलेंगे फ्यूचर में भी, सारे विलाज ही मिलेंगे टू, टू पॉइंट फाइव स्टोरीज। तो आपका हमेशा ओपननेस जो है वो रहेगा। सामने आपको अभी जो हाई राइज दिख रहे हैं, हाई राइज आपसे काफ़ी दूर रहने वाले हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं इस पूरे विला की। अगर आपको कोई इसमें कस्टमाइजेशन कराना है, आपको मास्टर बेडरूम या कोई रूम छोटा लग रहा है और आपको उसमें टॉयलेट नहीं चाहिए, या आपको अपना आउटर एरिया छोटा चाहिए, या आपको अपनी बालकनी बड़ी चाहिए, तो वो सारी कस्टमाइजेशन आप करा सकते हैं। आउटर फसाड सारे विलास के सेम रहेंगे, उसमें बिल्डर कोई भी चेंज नहीं करता। इंटरनल में आप जैसा भी चाहें वैसा बिल्डर आपको बना के दे सकता है। छः महीने का बिल्डर टाइम लेता है पोजीशन देने का। इस टाइप का विला आपको अगर आज बुक कराते हैं तो next three to six months में आपको अपना विला बन के मिल जाता है। कुछ रेडी टू मूव इन हमारे पास प्रोडक्ट्स भी हैं, आप उनके लिए भी जा सकते हैं। अब बात करते हैं प्राइसिंग की। तो पूरी की पूरी जो है टाउनशिप है, इंटीग्रेटेड टाउनशिप है, छोटी टाउनशिप है, इसमें आपको सिर्फ 36 37 विलाज मिलते हैं तो हम इस वाले साइज़ की अगर प्राइसिंग की बात करें तो लगभग 100 गज का ये विला है 98 गज का है वैसे तो ये पड़ता है आपको एक करोड़ सात लाख के आसपास। एक करोड़ रुपए में ढंग का थ्री बी एच के आपको NOIDA EXTENSION में आज की डेट में मिलना ख़त्म हो गया है गाइस। मैं आपको फिर बोलूँगा कि आप अगर यहाँ पे पूरे NOIDA EXTENSION में कोई भी फ्लैट ले रहे हैं, एक बार इस प्लेस को विजिट कीजिए, देखिए क्या क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन है, क्या आपको फिट आउट्स मिल रहे हैं, आपको पूरा जड़ से बना हुआ अपना घर मिल रहा है, जो आपको एक फ्लैट में सारी फैसिलिटीज़ नहीं मिलती। यहाँ पे इनका एक कॉमर्शियल, एक क्लोज जिम और एक किड्स प्ले एरिया भी बनने वाला है फ्यूचर में सेकंड फेज में, तो आपको सारी एमिनिटीज़ इसी लोकेलिटी के अंदर मिल जाती हैं। So guys, this was your host Saurabh and this was the video for today. Thanks for time guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.